अब तो हद ही हो गई फिर नहीं दिया संजू सेंप्शन को मौका सोसल मीडिया पर भड़के फैंस नुजलेंड के खिलाब सिरिज के तीसे और अंतिम बंडे मैच में भी विकेड कीपर संजू सेंप्शन को मौका नहीं मिला क्राइस्ट चर्चर के हेंगली ओवल मैदान पर टीम मीडिया के कप्तान सिखर दावन ने जब प्लेंग लेवन का खुलाइसा किया तो उसमें संजू सेंप्शन का नाम नदारा था ऐसे में संजू सैंसुन को फिर से प्लेंग लेवन में सामिल नहीं किया जाने पर उनके फैंस भड़क गए सोसल मीडिया पर कई तरह के मेम्स सेयर किये गए इतना ही नहीं बीसी सी आई को लेकर भी कई पोस्ट सोसल मीडिया पर दिखे सिरीज के तीसरे और अन्तिम वंडे के लिए भारती कप्तान सिखरधावन ने प्लेंग लेवन में कोई बदलाव नहीं किया था उन्होंने ओक कप्तान रिशाप पंत को ही बता और विकेट कीपर टीम में सामिल किया संजू सैम्सन सिरीज के पहले वंडे में खेले थे लेकिन वहा नमबर छे पर उतरे थे सैम्सन ने ओकलैन में खेले गए उस मैच में 38 गिंदो पर 4 शोगों की मदर से 36 रन बनाए हाला कि भारत को साथ पिकेट से करारी सिकाज जहलनी पड़ी थी बदा दे केरल के रहने वाले 28 वर्षी संजू सैम्सन को प्लेंग 11 में सामिल नहीं किया जाने पर उनके फैंस भलग गए हैं एक यूजर ने लिखा आप तो हधी हो गई है भारत इस मैच को हार सकता है पंत जीरो बनाएंगे वहीं एक अन्य यूजर ने लिखा सैम्सन को खेलाने के लिए क्या आप गेंद बादी भी सीखनी पड़ेगी वहीं we want संजू हैस्टेग भी ट्रेंड होने लगा एक यूजर ने लिखा संजू सैम्सन की बार बार अंदेखी हो रही है जो एक क्रिकेट पैंस और क्रिकेट फ्रेमियों के लिए काफी गलत है तो दूस्तों आप इस पर अपनी राइक कमेंट जरूर करें